Welcome to my channel SK knowledge class. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा अर्धगोला का जो है वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करने। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। आज ना आप पूरा सीख जाएंगे कि अर्धगोला का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं, यानी कि अर्धगोला से रिलेटेड जो भी सवाल होगा आप आसानी से बना लीजिएगा। सवाल करा उस अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकाले जिसका व्यास 14 cm है। ये अर्धगोला हुआ, अर्धगोला जैसे कि कटोरा वगैरह होता है ना घर में, वो अर्धगोला हुआ। तो अर्धगोला के बारे में आपको थोड़ा समझना होगा कि अर्धगोला हुआ मतलब पूरा जो गोला होता है ना उसका आधा हुआ। तो अर्धगोला में क्या आ जाता है, जैसे कटोरा होता है उसमें देखे होंगे ऊपर खाली होता है एक ढक्कन तरह, यानी कि ऊपर से हम ढक्कन भी लगा सकते हैं अर्धगोला में। तो वही हमें कह रहा है कि वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालें, ठीक है ना। तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, सिर्फ यहाँ से यहाँ का निकालना है क्षेत्रफल, ठीक ना। ये ऊपर वाला ढक्कन का क्षेत्रफल नहीं निकालना है, ठीक ना। क्षेत्रफल का मतलब होता है उसमें अंदर में कितना जगह है निकालना है, ठीक ना। तो ऊपर वाला ढक्कन को नहीं निकालना है। ढक्कन कब लेंगे, जब कहेगा कुल पृष्ठ क्षेत्रफल निकाले या संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल निकाले, तब ढक्कन निकाल ढक्कन को भी लेते हैं, लेकिन इस सवाल में ढक्कन नहीं लेंगे। अब थोड़ा समझिएगा कि ये जो अर्धगोला का व्यास दिया है, व्यास व्यास दिया है कितना, व्यास व्यास को जो है ना डी से सूचित करते हैं, जिसका व्यास हमें 14 cm दिया है, 14 cm। यहाँ से यहाँ तक हुआ त्रिज्या और ये पूरा लेंगे तो हो गया व्यास, ठीक है ना। तो व्यास यानी कि डी बराबर होता है क्या, व्यास डी बराबर टू आर. आर को हम लिख सकते हैं त्रिज्या, आर को क्या लिख सकते हैं, त्रिज्या कहते हैं आर को, ठीक है ना। तो यहाँ टू आर है, व्यास बराबर टू आर यानी कि दो गुना त्रिज्या, ठीक है ना, दो गुना त्रिज्या। जब हमें देखिए ये जो अर्धगोला का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है उसका सूत्र होता है टू पाई आर स्क्वायर. वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का क्या होता है, वक्र का टू पाई आर. वही अगर संपूर्ण का दे, संपूर्ण, तो संपूर्ण में क्या करते हैं कि टू पाई आर स्क्वायर तो रहता ही है, इसमें ऊपर वाला ढक्कन जो रहता है उसका भी पाई आर स्क्वायर जुड़ जाता है, तो यानी कि ये हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर. तो ये वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का सूत्र हुआ इस संपूर्ण। तो लेकिन हमें क्या कर रहा है कि अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकाल लेते, यह वाला सूत्र प्रयोग करेंगे। तो इसमें हमें त्रिज्या मालूम होना चाहिए, त्रिज्या मालूम होगा तभी निकाल सकते हैं। तो त्रिज्या हम लोग कैसे निकालेंगे, जब हम डी बराबर लिख सकते हैं टू आर यानी कि व्यास बराबर दो गुना त्रिज्या, एगो त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक हुआ, ठीक ना, एगो त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक हुआ।
जब त्रिज्या बराबर निकालेंगे यानी कि आर बराबर तो डी बाई टू हो जाएगा, यानी कि व्यास बटे दो हो जाएगा। तो वही करेंगे यहाँ, ठीक ना। लिखेंगे अर्धगोले, अर्धगोले का व्यास, व्यास यानी कि डी बराबर, डी बराबर कितना दिया है चौदह सी एम, चौदह सी एम लिख देंगे। निकालना है क्या अर्धगोले का त्रिज्या, त्रिज्या यानी कि आर बराबर क्या हो जाएगा डी बाय टू। देखिए आर बराबर डी बाय टू, तो क्या करेंगे डी कितना है चौदह बटे दो से भाग देंगे, सात सी एम निकल गया त्रिज्या। अब निकालना है हमें क्या अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। लिखेंगे अर्धगोले का, अर्धगोले का वक्र, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, हम अभी तुरंत बताए थे कि अगर अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल के है तो टू पाई आर स्क्वायर होता है। तो बैठाएंगे टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। अब देखिए टू पाई का मान बाईस बटे सात रखेंगे गुना आर स्क्वायर, आर कितना है सात, तो स्क्वायर लिखेंगे, ठीक है ना। देखिए पाई का मान जो होता है दो गो मान होता है, पाई बराबर बाईस बटे सात भी लिख सकते हैं या तीन दशमलव एक चार भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। अगर सवाल में कह दे कि तीन दशमलव एक चार रखना है तब रखना है, नहीं तो डायरेक्ट आपको बाईस बटे सात रखना है। लगभग इतना ही आता है इससे भाग देने के बाद, ठीक है ना, इतना ही आएगा भाग दीजिएगा तो, ठीक। उसके बाद देखिए तो ये क्या हो जाएगा बाईस दूना चौवालीस बटे सात, आ, सात का स्क्वायर है तो सात गुना सात लिख सकते हैं, एगो सात कट गया, क्या बचा चौवालीस गुना सात गुना करिए तो सात चौके अट्ठाईस के आठ हासिल दो, सात चौके अट्ठाईस दो तीस, दो सौ आठ सी एम स्क्वायर। क्षेत्रफल जब भी निकलता है स्क्वायर लगता है, वर्ग लगता है क्षेत्रफल में, याद रखिएगा। तो इसको आप लोग याद रखिएगा, डी बराबर टू आर, आर बराबर डी बाई टू, पाई का मान बाईस बटे सात। और अगर अर्धगोला का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल के है निकालने तो two two pi R square लिखना है, और संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल के है तो थ्री पाई आर स्क्वायर रखना है, ठीक है ना। सूत्र में याद रखिएगा। उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।